हेलो दोस्तों, my name is Rahul Singh, again you are with me in the new video. देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल लेटेस्ट न्यूज़ है कि देखिए international flights जो india में चलेंगी उसका एक हिंट दिया है।
तो दोस्तों इस वीडियो में हम दो पॉइंट पे बात करेंगे। पहला पॉइंट ये होगा कि वो देखिए कौन सा टाइम है जब आ, सरकार ने और टाइम्स ऑफ india ने आ, ये चीज़ें कंफर्म की हैं कि जो फ़्लाइट्स हैं वो कब से स्टार्ट होंगी। पहला पॉइंट ये होगा। दूसरा पॉइंट ये होगा कि हम क्या एलिजिबल हैं उस फ़्लाइट में बैठने के लिए या टिकट बुक कराने के लिए, india से बाहर जाने के लिए या india के अंदर आने के लिए, और वो कौन सी चीज़ें हैं जो हमें करके रख रखनी चाहिए जिससे कि हम वो फ़्लाइट टिकट बुक कर सकें। देखिए आज के सिनेरियो में भी आपने देखा होगा जिनकी कॉल आई है वो भी फ़्लाइट्स बुक नहीं कर पा रहे हैं, तो वो हमें चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ेगी।
देखिए ये वाली जो ये टाइम्स ऑफ india की न्यूज़ है, Chennai airport gets ready to handle international flight, ठीक है। ये देखिए 28 मई की है 2020 की, ठीक है। अब ये देखिए आप कि ये देखिए ये इसमें नीचे जाएंगे तो साफ साफ यहाँ लिखा हुआ है the ministry of civil aviation has said the flights may start in a phased manner from mid June and the passenger need to be institutional quarantine at their own expense for 7 days, ठीक है। तो ये देखिए जो लाइन है ये वाली जो ये कंफर्मेशन बोलती है कि mid जून में स्टार्ट होंगी और चेन्नई से ही शुरुआत होगी सबसे पहले, ठीक है ना। इस, इसका इंडिकेशन ये है। तो देखिए इस तरह से हमें ये यहाँ थोड़ा सा मालूम चलता है कि यहाँ पर जो गवर्नमेंट है ये तैयारी कर रही है कि international flights भी चलाएगी, ठीक।
दोस्तों देखिए अब इन्फॉर्मेशन वाली बात ये है कि देखिए ये तो इन्होंने हिंट दे दी कि 15 जून के आसपास फ़्लाइट चलेंगी, लेकिन किसके लिए चलेंगी और कैसे चलेंगी, ठीक है ना। कहने को ये नॉर्मल फ़्लाइट्स ही होंगी, लेकिन आप भी इतना जानते हो और मैं भी इतना जानता हूँ कि जो कि जैसे आप india से बाहर जाना चाहते हैं तो आपने शायद रजिस्ट्रेशन कराया होगा जिस भी कंट्री के लिए जाना चाह रहे हैं, ठीक है ना। तो क्योंकि सारे कंट्रीज़ के लिए रजिस्ट्रेशन चल रहे हैं पहले से ही, ठीक है, साइट्स पर भी चल रहे हैं, एम्बेसी की साइट पर भी चल रहे हैं। तो देखिए वो रजिस्ट्रेशन ज़रूरी है। मान लीजिए 3-4 लाख लोग रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं, ठीक है, और वंदे भारत के मिशन से इतने लोग एवैक्यूएट या फिर एक्स india के तहत नहीं आ पाएंगे अंदर, ठीक है। तो जो उन्हें प्रेफरेंस मिलेगी, जो भी लोग जिनकी मान लीजिए कोई प्रेग्नेंट लेडी है या कोई जिसके यहाँ पे कोई डेथ हुई है या फिर कोई बहुत ही ज़्यादा सीरियसनेस कंडीशन में सिक है, ठीक है ना, तो इस चीज़ में उन्हें प्रेफरेंस मिलेगी। तो डेफिनेटली आपको रजिस्ट्रेशन कराना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि आप ये नहीं बोल सकते कि सर मैंने रजिस्ट्रेशन नहीं करा रखा लेकिन मेरी को पहले प्रेफरेंस दे दीजिए। तो देखिए जब बहुत सारे लोग होंगे ना तो प्रेफरेंस ज़रूरी ही दी जाएगी उन लोगों को जिन्होंने रजिस्ट्रेशन पहले से करा रखा होगा, ठीक है। तो क्योंकि वंदे भारत मिशन से तब तक शायद पूरे लोग नहीं आ, आ जा पाएंगे, ठीक है। तो उस कंडीशन में आप पहले से ही पहले रजिस्ट्रेशन करा लीजिए, क्योंकि मेरे से बहुत लोगों ने मैसेज किया मुझे कि रजिस्ट्रेशन कराना ज़रूरी तो नहीं है क्योंकि नॉर्मल फ़्लाइट्स चलेंगी तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप मुझे ये बताइए अगर चार पाँच लोगों ने, चार पाँच लाख लोगों ने अगर रजिस्ट्रेशन करा रखा होगा जो कि वंदे भारत मिशन के बाद भी बच रहे होंगे, तो क्या वो पहले उन्हें प्रेफरेंस नहीं मिलेगी? तो डेफिनेटली उनको प्रेफरेंस देगी सरकार। तो इसी तरह से आप रजिस्ट्रेशन करा लीजिए, वो ज़्यादा अच्छी बात रहेगी आपके लिए। आप रिस्क मत लीजिए, अपना एक सेफ साइड पॉइंट रखिए, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन करा के तैयार रहिए और जैसे ही ये जून के मिड में जैसी इन्फॉर्मेशन दी है, जिस तरह से जिस तरह से टिकट बुकिंग होगी तो उस वक्त आपका भी नंबर आ जाएगा। तब तक शायद सरकार भी आपको कॉल करेगी, एम्बेसी जहाँ से भी आपने रजिस्ट्रेशन कराए हैं वहाँ से कॉल करेगी, तो वो आपके लिए पॉजिटिव पॉइंट रहेगा, ठीक है। So thank you very much दोस्तों, please subscribe the channel if you like the video. अगर आपको थोड़ी सी भी नॉलेज मिली हो, थोड़ा सा भी सेटिस्फेक्शन हुआ हो, क्योंकि देखिए डेट तो बिल्कुल फिक्स नहीं है, मैं ये नहीं बोल रहा, लेकिन हाँ थोड़ा सा ये ये है कि इन्होंने पंद्रह जून के आसपास इन्होंने फिक्स किया है, ठीक है ना, आसपास, ठीक है दोस्तों। Thank you very much. अगर डेट निकलेगी तो मैं अपडेट करूँगा ज़रूर, और आप बेल आइकन को भी दबाइए, जैसी डेट निकलेगी तो मैं आपको सबसे पहले क्लियर कर दूँगा, ठीक है। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।